आप सबने फूलों की बनावट तो बहुत देखी होगी और आपने खुद भी कभी ना कभी फूलों से अपने घर को सजाया ही होगा, पर आपने कभी किसी ऐसी जगह के बारे में सुना है जहां सब कुछ फूलों का ही बना हुआ है? फूलों की कुर्सी, फूलों का घर, फूलों के खिलौने और भी पता नहीं क्या-क्या। आज हम इस video में बात कर रहे हैं Dubai miracle garden के बारे में। यह Garden दुनिया का सबसे बड़ा प्राकृतिक फूलों का बगीचा है। यह मानव द्वारा बनाया गया ऐसा अजूबा है जिसे देखकर विश्वास नहीं होता है कि यह इंसान ने बनाया है। तो चलिए जानते हैं Miracle garden से जुड़े हुए कुछ अद्भुत और रोचक तथ्यों के बारे में। Dubai miracle garden नाम से ही पता चल रहा है, ये भारतीयों के फेवरेट ट्रेवल destination dubai में है। यह संयुक्त अरब अमीरात के dubai लैंड जिले में स्थित है। यह दुनिया का सबसे बड़ा प्राकृतिक फूलों का Garden है। यह Garden हाल ही में वर्ष 2013 में बनाया गया था और इस Miracle garden का उद्घाटन 2013 के वैलेंटाइन डे पर किया गया था, इसीलिए इसे दुनिया भर के कई लोगों द्वारा प्यार के प्रतीक के रूप में माना गया है। रेगिस्तान के बीच में एक शानदार फूलों का स्वर्ग असंभव लगता होगा ना, पर यह dubai ने संभव कर दिखाया है। 2013 में बनाया गया Dubai miracle garden दुनिया का सबसे बड़ा फूलों का बगीचा है। कृत्रिम रूप से बनाया गया यह रंगीन चमत्कार आधुनिक भूनिर्माण का उत्तम उदाहरण है और dubai के सबसे मूल और लोकप्रिय आकर्षणों में से एक है। dubai के dubai लैंड जिले में स्थित Dubai miracle garden बहत्तर हजार वर्ग मीटर में फैला हुआ है। इस Garden को अनेक फूलों से सजाया गया है जिसमें 150 मिलियन से अधिक फूल और 250 मिलियन पौधे हैं। इन अलग-अलग आकार और प्रकार के फूलों को उगाकर विभिन्न प्रकार के डिजाइन या स्ट्रक्चर तैयार किए गए हैं, जिसमें आपको फूलों का घर, फूलों की नदी, फूलों का हवाई जहाज, फूलों का टेडी बियर, यहां तक कि मेज और कुर्सी भी फूलों की देखने को मिलेगी। फूलों के उचित रखरखाव के लिए साफ किए गए अपशिष्ट जल का पुनः उपयोग किया जाता है। एक ड्रिप सिंचाई व्यवस्था का प्रयोग करके प्रतिदिन औसतन सात लाख सत्तावन हजार बयासी लीटर पानी को सीधा पौधों की जड़ों में डाला जाता है। Dubai miracle garden के अधिकारियों के मुताबिक हम Garden में शहर के ग्रे वाटर का इस्तेमाल करते हैं। इस पानी को Garden में फिर से फिल्टर किया जाता है और इसे बगीचे में उपयोग के लिए बहुत ही उच्च गुणवत्ता वाले पानी में बदल दिया जाता है। रात को Garden के बंद होने के बाद ही पानी दिया जाता है। Dubai miracle garden की कुछ विशेषताएं भी हैं। Heart tunnel Dubai miracle garden का सबसे पसंदीदा और प्रसिद्ध आकर्षण है इसकी हार्ट टनल। हार्ट टनल एक ऐसा रास्ता है जिसमें दिल के आकार के कई सारे आर्च एक साथ लगे हुए हैं। इन्हें इस तरीके से लगाया गया है कि आप एक जगह खड़े होकर भी सभी को एक साथ देख सकते हैं और जिसे देखकर यह भ्रम पैदा होता है कि ये दिल आगे जाते जाते छोटे होते जा रहे हैं। लाल, पीले, नारंगी और गुलाबी रंग के फूलों से सजी दिल के आकार की आर्च के नीचे चलना बहुत ही खास अनुभव देता है।
Emirates A three hundred eighty Airbus dubai के Miracle garden का मुख्य आकर्षण है अमीरात ए तीन सौ अस्सी एयरबस। यह पाँच लाख से अधिक ताजे फूलों और पौधों से बना एयरबस ए तीन सौ अस्सी का बिल्कुल असली दिखने वाला मॉडल है। यह इतना बड़ा है कि केवल अमीरात ए तीन सौ अस्सी के लोगों के लिए ही लगभग नौ हजार फूलों का उपयोग किया गया है। इस भव्य आकृति को बनाने में छह महीने का समय लगा, जिसमें दो सौ लोगों ने काम किया। इस एयरबस मॉडल की तीस टन की स्टील बॉडी पुनर्निर्मित सामान से बनी है और लगभग तिहत्तर मीटर लंबी है। केवल विमान के पंखों का फैलाव ही अस्सी मीटर से अधिक है। फ्लोटिंग लेडी, इस जादुई बगीचे में ऐसी अद्भुत आकृतियां बनाई गई हैं जो नामुमकिन सी लगती हैं। Dubai miracle garden में है एक अनोखी हवा में उड़ती महिला। हवा में अपनी बाहों को खोलकर तैरती हुई महिला फूलों की कलात्मकता का एक बेहतरीन उदाहरण है। उसकी ड्रेस गुलाबी और सफेद पेटूनिया फूल से बनाई गई है जो ऊपर से नीचे की ओर आ रही है, जिसे देखकर ऐसा भ्रम पैदा होता है कि सच में वे महिला हवा में उड़ रही है और दोनों हाथों को खोलकर आसमान का स्वागत कर रही है। फ्लोटिंग लेडी कला का एक उत्तम नमूना है और यही कारण है कि यह इस बगीचे के अद्भुत आकर्षणों में से एक मानी जाती है। डिज्नी थीम, डिज्नी के पसंदीदा पात्र भी Dubai miracle garden में मौजूद हैं। इस Garden में इसके लिए एक अलग हिस्सा बनाया गया है जिसे डिज्नी एवेन्यू कहा जाता है। Dubai miracle garden और वॉल्ट डिज्नी कंपनी के बीच हुए समझौते के बाद दो हज़ार अठारह में ही इस Garden में मिक्की माउस की बड़ी सी आकृति लगाई गई थी। Mickey Mouse, Goofy, Pluto, Daisy Duck, Donald Duck, Davy और लुई की भी बड़े आकार की फूलों की संरचनाएं यहां पर उपस्थित हैं। Dubai butterfly garden, Dubai miracle garden के ठीक साथ में Dubai Butterfly garden है जो दुनिया का सबसे बड़ा और क्षेत्र का पहला इंडोर Butterfly garden है। इस Garden में विभिन्न आकारों और रंगों की पंद्रह हजार से अधिक तितलियां हैं। इस Garden में एक ऐसा स्थान भी बनाया गया है जहां पर तितलियों की फार्मिंग की जाती है। इसीलिए इस Garden में फूलों की अनेकों प्रजातियों के साथ ही तितलियों की भी अनेकों प्रजातियां देखी जा सकती हैं। Dubai miracle garden को प्रतिष्ठित गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड एसोसिएशन द्वारा तीन गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड से सम्मानित किया गया है। Miracle garden के उद्घाटन के बाद ही दो हज़ार तेरह में इसे दुनिया का सबसे बड़ा Garden का गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड दिया गया था। दो हज़ार सोलह में एयरबस ए तीन सौ अस्सी की फूल संरचना को गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स द्वारा दुनिया में सबसे बड़ी फूलों की संरचना के रूप में सम्मानित किया गया था। एक 18 मीटर ऊंची मिक्की माउस की मूर्ति विश्व की सबसे बड़ी आकार में कटी हुई फूलों की आकृति भी यहाँ है, जिसे गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स में शामिल किया गया है। Dubai miracle garden हर साल अक्टूबर से अप्रैल तक ही खुलता है और मई से सितंबर तक बंद रहता है, क्योंकि तब यहाँ तापमान 40 डिग्री सेल्सियस हो जाता है, जो फूलों को देखने के लिए अनुकूल नहीं है। तो दोस्तों, आप लोगों को video कैसा लगा? पसंद आए इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल facts creatorji को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबा दें।